हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो आज मैं लेके आई हूँ गर्मा गर्म शिमला मिर्च के पकोड़े और मैं कुछ अनोखे तरीके से बताऊंगी और बनाना बिल्कुल आसान होगा। और इस बारिश के मौसम में एक बार अब इसको ज़रूर बना के खाएं, बहुत ही आपको अच्छा लगेगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है तीन बड़े साइज़ का आलू, जिसको मैंने उबाल के मैश कर लिया है। अब यहाँ पे हम डाल देंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर और थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे जीरा पाउडर, थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे गरम मसाला और यहाँ पे हम डाल देंगे थोड़ा सा धनिया पाउडर। तीखे के अनुसार इसमें हम लाल मिर्च डाल देंगे, आप अपने तीखे के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने लाल मिर्च डाल दिया है, आप चाहें तो पिसे हुए हरा मिर्च भी आप दरदरा इसमें कूट के डाल सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है और अच्छे से हम मसाले और नमक को अच्छे से आलू में मिला लेंगे। और आलू में गुठली नहीं है बिल्कुल भी, मैंने अच्छे से इसको मैश कर दिया है। तो अच्छे से हम इसको मिला देंगे आलू को, अपना आलू का मसाला हम तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए आलू का मसाला तैयार हो गया, तो इसको साइड कर देंगे। अब यहाँ पे मैंने ले लिया है बेसन और बेसन में मैंने एक चम्मच डाल देंगे हम इसमें चावल का आटा। चावल का आटा डालने से बहुत ही क्रिस्पी होता है पकौड़ा हमारा। स्वाद अनुसार हम इसमें नमक डाल देंगे और थोड़ा सा मैंने डाल दिया है इसमें लाल मिर्च और थोड़ी सी हमने हल्दी डाल दिए है। अब यहाँ पे थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम इसका एक घोल तैयार करेंगे। तो घोल को हमें ज़्यादा पतला नहीं करना है। तो अच्छे से हमने इसे यहाँ पे देखिए तैयार कर लिया है। तो यहाँ पे थोड़ा सा मोटा है तो और हम इसमें पानी डाल के थोड़ा सा और पतला कर लेंगे। तो ये देखिए हमने अच्छे से इसको मिला दिया है और ये देखिए इतना पतला सही है, तो ये इसको हम भी हम साइड कर देंगे इसको भी। अब यहाँ पे मैंने चार शिमला मिर्च ले लिया है, तो इसका हम जो पार्ट है इसको हम निकाल देंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने निकाल दिया है और इसमें का जो भी बीज है उसको हम निकाल देंगे, सारा बीज निकाल देंगे। तो बहुत ही अच्छे से ये निकल जाएगा और बिल्कुल भी इसको काटना नहीं है। तो देखिएगा मैं बिल्कुल भी आसान तरीका बता रही हूँ, बना खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो एक बार आप ज़रूर बना के खिलाई खिलाइए और खाइए, और किसी को भी खिलाएंगे तो कोई भी पहचान नहीं पाएगा कि आपने शिमला मिर्च का ये पकौड़ा बनाया है। तो यहाँ पे देखिए मैंने सारा ही निकाल के तैयार कर लिया है। अब जो मैंने आलू का मसाला डाला था, बनाया था, उसको इसमें हम भर देंगे। तो बहुत अच्छे से आपको भरना है कि पूरा ही ये अच्छे से भर जाए, बिल्कुल भी अंदर खाली नहीं रहना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए हम हाथों से अच्छे से इसको दबा दबा के इसको सारा ही अपना आलू का मसाला इसमें भर लेंगे और बहुत ही टेस्टी लगता है। तो एक बार आप इसमें शिमला मिर्च का पकौड़ा बना के आप खाइए, आलू प्याज का पकौड़ा आप भूल जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने अच्छे से आलू का मसाला इसमें अच्छे से भर लिया है, दबा दबा के आप देख सकते हैं।
तो अच्छे से मैंने भर लिया है, बिल्कुल भी ये अंदर से खाली नहीं है। तो ये देखिए मैंने भर के एक तैयार कर लिया है। तो इसे भी हम सारा ही अपना शिमला मिर्च में आलू का मसाला भर के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए इसको भी हम भर के तैयार करेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने सारा ही भर के तैयार कर लिया है। तो अब इसको हम फ्राई करेंगे। तो एक साइड मैंने तेल को रख लिया है गर्म होने के लिए। तेल भी हमारा गर्म हो गया है, तो आँच को मैंने कम कर लिया इस टाइम। अब यहाँ पे हमने जो बेसन का घोल बनाया था उस पर हम ऊपर डाल देंगे पूरा। तो आप इसको पतला ना रखें, थोड़ा सा मोटा ही रखें, तभी इस पर अच्छे से ये चिपक जाएगा। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से मैंने इसको डुबा लिया है और एक एक करके हम इस तेल में छोड़ देंगे इस तरीके से। तो ऐसे ही हम अपने एक और आपको डाल के और दिखाते हैं। और देखिए कितना बनाना आसान है। तो यहाँ पे हम ऊपर से बेसन का घोल डाल देंगे और इसको भी हम तेल में डाल देंगे। तो इसी तरह हम अपना सारा बना के इसमें डाल देंगे सारे पकोड़े को। और ऊपर से हमने थोड़ा सा डाल दिया इसमें। तो यहाँ पे देखिए एक साइड से हो गया था तो मैंने इसको पलट लिया था। अब दोनों साइड से अच्छे से अलट पलट के हम इसको सारा अपना पकोड़ा सेक लेंगे। और देखिए देखने में ही कितना अच्छा लग रहा है, खाने में उतना ही ज़्यादा टेस्टी है। तो देखिए बिल्कुल हो गया है और कोई भी नहीं कहेगा कि ये शिमला मिर्च के पकोड़े हैं, बिल्कुल भी कोई पहचान नहीं पाएगा। और ऐसे भी खा सकते हैं बिना चटनी के भी। तो देखिए कितना अच्छे से ये फ्राई हो गया है। तो इसको हम एक प्लेट में सारा अपना निकाल के हम तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए सारा निकाल लिया मैंने और उसको बीच के से मैंने काट दिया है। तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है, खाने में उतना ही ज़्यादा ये टेस्टी है। और गर्म गर्मा गर्म आप खा के देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा आपको पसंद आएगा। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताएँ कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगती है। फिर ऐसे ही कुछ अलग नई रेसिपी के साथ आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय।